दीजी एमेस में माइनिंग पदों के लिए वेकिंसी नहीं निकलने पर छात्रों ने बुद्वार से डीजी एमेस के समक्ष अनिश्चत कालीन घरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है माइनिंग शात्रों का कहना है कि Safety Conference Report के अनुसार माइनिंग स्टैचरी पोस्ट में बहुत सारी रिखतिया है पिछले काफी समय से इन रिखत पदों को भरा नहीं जा रहा है मायनिंग छात्रों ने 17 मार्च को खान सुरक्षा महानिदेश शाले के महानिदेशक से मुलाकात भी की थी इसमें भरोसा दिलाया गया था इसके बाद 26 जुलाई को खोईला भवन में फिर सेयरिकारियों से मुलाकात की गई एक बार पिर आश्वासन मिला लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया इसकी वज़े से सभी मायनिंग छात्रों का भविश्य अंधकार में जा रहा है कई छात्रों की तो आयू सीमा खतम होने वाली है भविशे को लेकर हम अर्निश्चित काली नधरना परदर्शन के लिए बात हैं छात्रों का कहना ये भी है कि 15 दिन के अंदर सभी रिक्त स्टैचरी पोस्ट को भरने के लिए फ्रेश वेकेंसी निकाली जाए ताकि मायनी छात्रों का भविशे उजवल हो परदर्शन के लिए वालों में सकीश महतो ऐसली आदी भी मौजूद रहे फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही जादो जानकारी के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूरे